durg के अंजोरा में एक दिल दहला देने वाला मामले सामने आया है, जिसमें ट्यूशन से घर लौट रही छात्रा भूसे से लदी ट्रक की चपेट में आने से दर्दनाक मौत हो गई। वहीं इसके साथ दो अन्य सहेली भी घायल हो गए हैं। इसके बाद मौके पर मौजूद भीड़ ने सड़क जाम कर प्रदर्शन किया।
durg के अंजोरा में एक बड़ा हादसा हो गया, जिसमें ट्यूशन से घर लौट रही छात्रा को एक ट्रक ने अपनी चपेट में ले लिया, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। वहीं दो अन्य दो छात्रा भी घायल हो गई हैं। इसकी सूचना पर मौके पर पहुँची अंजोरा पुलिस ने मर्ग कायम कर मामले को विवेचना में ले लिया है। इस घटना के बाद मृत छात्रा के परिजन के साथ ग्रामीणों ने चक्का जाम कर प्रदर्शन किया। बता दें, घटना अंजोरा थाना स्थित थनोद मोड़ के पास की है, जहां ग्राम चंगोरी निवासी ओजस्वी पारकर आठवीं की कक्षा में पढ़ाई करती थी। वह अपने घर से अंजोरा ट्यूशन जाती थी। शनिवार की सुबह भी वह ट्यूशन के लिए अंजोरा आई। ट्यूशन खत्म होने के बाद वह अपने घर चंगोरी जा रही थी। इस दौरान उसके साथ दो सहेलियां भी शामिल थी। तीनों अपनी साइकिल से चंगोरी की तरफ जा रहे थे। इसी बीच विपरीत दिशा से आ रही एक भूसे से भरी ट्रक ने छात्रा ओजस्वी को अपनी चपेट में ले लिया। वह साइकिल समेत ट्रक के नीचे आ गई, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। उसकी दो सहेली ठोकर लगने से फेंका गई, उन्हें भी चोटें आई है। सूचना मिलते ही अंजोरा थाने की पुलिस मौके पर पहुँची। मौके पर उपस्थित ग्रामीणों ने अपना आक्रोश जताते हुए सड़क जाम कर प्रदर्शन किया। ग्रामीणों ने परिजनों के साथ ट्रक के सामने धरने पर बैठे और चक्का जाम कर दिया। उनकी मांग रही कि आरोपी ट्रक चालक पर कार्रवाई की जाए और उन्हें पीड़ित परिवार को उचित मुआवजा दिया जाए। इस दौरान मौके पर पुलिस बल भी तैनात रहा। फिलहाल आरोपी ट्रक ड्राइवर को पकड़ लिया गया है। पुलिस आगे की कार्रवाई कर रही है। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.